कबर शिवपुरी जिले से है जहां खनियादाना अनाज मंडी के बाहर क्षेतर के सैकडों किसानों ने सडक पर जाम लगा दिया किसानों का रोप है कि मंडी में किसानों को सुविधाओं से वन्चित रखा जा रहा है और कम दामों पर फसलों को खरीदी की जा रही है मंडी सचीव या कोई अन्य अधिकारी अनाज मंडी में किसानों की समस्याओं को देखने नहीं आता जिसके चलते खनियादाना मंडी में अनाज वैपारी अपना धन्दा चला रहे हैं इतना ही नई किसानों की मेहनत से कमाई गई फसल को ओने पोने दामों पर खरीद रहे हैं। किसानों का रोप है कि खनियाधाना के गल्ला वैपारी और अधिकारियों की साथ गाठ के चलते किसानों को मजबूरी में अपनी फसल मंडी के बाहर बेचनी पड़ती है। वहाँ भी वैपारी अपने मन मुताबिक कीमत पर किसान को फसल बेचने के लिए मजबूर कर देते हैं। फिलाल मौके पर खनियाधाना तहसिलदार शिवम उपध्याय पहुँचे और किसानों की समस्याओं को सुन शिग्र करवाई करने का आश्वासन दिया। शिवपूरी से कमरखान की रिपोर्ट। अठाइस-30 रुपे लगाया जा रहा है। जबकि बजार में यहां पर किसान जो ब्यापारी हैं वो अपने दुकानों से 46-48 रुपे में मुमफली खरीद रहे हैं। तो यहां पर मंडी में कौन खरीद ने आएगा। बास्तब में किसानों को अपनी मुमफली का भाव पचास से 55 और साथ रुपे मिलना चाहिए जितनी मेहनत की है। मेहनत का भी फल इतना कम से कम मिलना चाहिए लेकिन मिल नहीं पा रहा है। शासन प्रसासन भी बिलकुल मौन है। और यहां पर जो व्यापारी खुले आम चौराय पर सेक्रों टेक्टरों की लाइन लगी हुई और खुले आम जो है मंडी के बाहर खरीद रहे हैं। तो उन पर भी किसी प्रगार की कोई कारवाई नहीं की जारी जिसकी मांगे है कि मजदूरी बहुत ज्यादा हो रही है। और हमाई लिए एक उसे पचास से उपर भाव होना चाहिए। हमारा क्याना जी है कि यह मुंभली तुल रही है। उसकी रेट स्टार्ट हो थी तीन जार से तीन जार के बाद भी वो 34, 35, 37 तक जाके टूड़ आती है। चार पूरे बैपारी आते हैं। बैपारी अपने प्राइवेट धंदे चला रहे हैं। तो उनको जरूती नहीं मंडी में आने की। इसलिए जो प्रशासन से निवेदन है कि पहले तो वैपारियों की दुकाने बंद गरें। जो प्राइवेटली चला रहे हैं। उसके बाद मंडी में सारे वैपारी आएं। और किशान आया है ताकि इस किसान को कुछ बाद मिल सके। 700 रुपए में तो किसान ने एक-एक मज़ूर चला के काम किया है। है कि मंडी में कुछ कर्षकों की डांक में उने कारण कर्षकों जान लगाया गया है। एक मेरे दोरा मेरे जान लगाया तो आपकी देन जारा वजे डांक आयुचित होगी इस मज़ूर का बैपारी दोरा मॉलोगा वो ख्रायतिया जाएगा। वो इसलिए कर रहे हैं कि यसे बगल वाली साफ कोई मुमभली डेड़ी लगती है उने खुली दान इंगी है। कि साफ देरी है वोगर पांच जार रुपय की रिपी और अगर मिट्टी वाली डेरी बगल से लगी और चार वी तो किसान बढ़ जाता है। यस्टेम होती है। कित्ते बजे होती है। अब यहां तो ओदी बारा आपकी है। दाग सुरू करा जे जायते हैं। इसके बाद वहाँ कम लगे तो किसान बढ़ता लगी।